पंजाब एन हरियना हाई कोट द्वारा जारी किये गए आदेश अब चंदिगड नगर निगम के लिए भारी पड़ने वाले हैं चंदिगड में हर साल ओस्तन 4,000 डोग बाइट के मामले सामने आते हैं ऐसे में अगर नगर निगम को मुआवजा देना पड़ेगा तो वह करीब 4 करोड रुपए बन सकता है नगर निगम पहले ही आर्थिक संकट से जूज रहा है ऐसे में मुआवजे का बोज बढ़ने के बाद और भी आर्थिक संकट नगर निगम पर बढ़ने वाला है आपको वो दादे की पंजाब एन हरियन हाई कोट ने कुत्तों के काटने को लेकर एक आदेश जारी किया है इसके लिए स्थान ये प्रशाशन अब जिम्मेवार होगा और एक दाथ के निशान पर 10,000 रुपए का पीडित को मुआवजा देना पड़ेगा मई 0.2 सेंटिमिटर गहरेगाव के लिए 20,000 रुपए मुआवजा देने का एलान कोट ने किया है इस आदेश के बाद नगरनिगम चंदिगड की चिंताएं बढ़ चुकी है हाई कोट ने अपने आदेश में कहा है कि सभी DC अपने अपने जिले के लिए नीती बना कर उसे सकती से लागू करें चंदिगड में भले ही डोग बाइट के लिए DC प्लानिंग त्यार कर रहे हैं लेकिन इसे लागू करने और मुआफजा देने की जिम्मेदारी नगरनिगम चंदिगड की ही होगी नगरनिगम चंदिगड ही शहर में अवारा कुटों से निपटने के लिए उनकी नस्बंदी का काम भी देखेगा बता दे कि पिछले दिनों 17 तूबर को चंदिगड नगरनिगम की बैटक में पालतू कुटों और स्ट्रीट डोग के लिए एक पॉलसी लाई गई थी लेकिन उस पर पार्षदों की सैमती नहीं बनी इसलिए उसे कुछ संसादनों के लिए भेजा गया था निगम की होने वाली अगली बैटक में ये पॉलसी चंदिगड में लागू हो सकती है महीं दूसरी और पंजाब और हर्याना हाई कोट द्वारा जारी की इन आदेशों को लेकर आमजन में खूशी की लहर है आमजन ने कहा कि हाई कोट का ये फैसला सरहानिय है चंदिगड में बढ़ते आवारा कुत्तों की वज़ा से कहीं लोग घायल हो चुके है यहां तक की कहीं लोगों की जान भी जा चुकी है ऐसे में हाई कोट का ये फैसला लागू होता है तो लोगों को रात की सांस मिलेगी महीं नगर निकम चंदिगड भी इसे सक्ती से लागू करने के लिए विवश होगा खेर पंजाब में हर्याना हाई कोट के इस फैसले को लेकर हम जरूर जानना चाहेंगे कि हमारे दर्शक इस फैसले को किस नजरीय से देखते हैं तो हमें कमेंट जरूर करें और इस खबर को जादा से जादा शेयर करना ना भूलें